guruji का संदेश फैलाने और एनिमेटेड वीडियोस बनाने में हमारा सहयोग करें। ज्वाइन बटन दबाकर हमारे मेंबर बनें या thanks button दबाएं। guruhargobindsahibji छोटी आयु से ही बेहद ही सुडौल और सुंदर शरीर के स्वामी थे। उनके आकर्षक व्यक्तित्व को देखकर हर कोई मोहित हो जाता था। जब अकबर राज के दीवान चंदू ने कुछ पुरोहितों को अपनी कन्या हेतु वर ढूंढने के लिए कहा तो पुरोहित घूमते हुए श्री गुरु अर्जन देव के दरबार में पहुंचे। वह सभी guruji का मनमोहक व्यक्तित्व देखकर बहुत प्रभावित हुए। पुरोहितों ने guruji से मिलकर रिश्ता तुरंत पक्का कर दिया। रिश्ता पक्का कर कर पुरोहित वापस दीवान चंदू के पास पहुंचे। सभी ने बताया कि वह सभी गुरु श्री अर्जन देव के बेटे से उसकी पुत्री का विवाह पक्का कर आए हैं। यह बात सुनकर चंदू ने कहा, रिश्ता तो मंजूर है, परंतु तुम लोग चौबारे की ईंट मोरी में लगा आए हो। इस बात का अर्थ है कि तुम लोग मेरे जैसे संपन्न परिवार का रिश्ता एक ऐसी जगह पर कर आए हो जो हमसे धन और रुतबे में बहुत पीछे हैं। हम अमीर हैं और वो गरीब। पुरोहित के साथ कुछ sikh भी गए थे। जब सिखों ने यह बात सुनी तो सभी को बहुत बुरा लगा और वह सभी गुरु अर्जन देव के प्रति चंदू के अपमानजनक शब्दों को सुनकर बहुत क्रोधित हुए। उन्होंने पहले ही एक sikh को अमृतसर भेज दिया और उस sikh ने यह बात गुरु अर्जन देव जी को बताई। guruji ने यह सारी बात भाई रामदास, बाबा बुढ़ा जी तथा अन्य सिखों को बताई। अगले दिन जब शगुन लेकर चंदू के लोग guruji के दरबार में पहुंचे तो guruji ने शगुन लेने से इनकार कर दिया। जब चंदू के पुरोहित बिना रिश्ता पक्का किए वापस चंदू के महल में गए और उसे सारी बात बताई तो चंदू बहुत शर्मिंदा हुआ और उसने अपनी गलती को मानने की बजाय 1 लाख रुपए गुरु अर्जन देव जी को देने के लिए भेजा। लेकिन guruji ने यह कहकर मना कर दिया कि 1 लाख तो क्या, सारी दुनिया की दौलत भी अगर चंदू उन्हें देगा तब भी वह रिश्ता स्वीकार नहीं करेंगे। चंदू को जब यह अनुभव हुआ कि उसकी बेटी सारी उम्र कंवारी रह जाएगी तो वह guruji के खिलाफ हो गया और वह जहांगीर को guruji के बारे में भड़काने लगा। जहांगीर तो बादशाह बनने के पहले से ही guruji के विरुद्ध था। वह तो सम्राट अकबर के कार्यकाल से ही श्री गुरु नानक देव जी के प्रचार को रोकना चाहता था। चंदू के भड़काने ने जहांगीर के लिए आग में घी का काम किया। जहांगीर के लिए यह बात एक अवसर साबित हुई। जहांगीर को एक मौका और मिला, क्योंकि जब उसका बागी लड़का खुसरो अपनी जान बचाने के लिए काबुल भाग रहा था तब वह रास्ते में गुरु अर्जन देव जी के दरबार में रुका था और वहां उसने guruji का लंगर भी चखा था। इस प्रकार बागी खुसरो का guruji से मिलना गुरु अर्जन देव जी को शहीद करने हेतु जहांगीर को एक उचित बहाना मिल गया।
उसने guruji का कत्ल करने की ठान ली और guruji को भी आभास हो चुका था कि अब शहीदी का दिवस नजदीक आ रहा है, इसलिए उन्होंने शहीदी से पहले ही guru hargobind sahibji को अपनी गद्दी सौंप दी। guruji को तरह तरह की यातनाएं दी गई और मई माह में guruji को शहीद कर दिया गया। वह 1 अप्रैल का शुभ महीना एवं सुबह का समय था। श्री हरगोबिंद साहिब जी रोज की तरह श्री हरमिंदर साहिब में आए हुए थे और आसा की बार का कीर्तन चल रहा था। तभी किसी ने शुभ समाचार दिया।
guruji guruji, बेहद ही खुशी की बात है। माता नानकी की गोद में बेहद ही सुंदर एवं स्वस्थ बालक का प्रकाश हुआ है।
इस सुखद संदेश को सुनकर गुरु साहिब उठे और श्री गुरु ग्रंथ साहिब की पालकी की ओर मुंह करके उन्होंने प्रार्थना की और गुरु साहब को दंडवत प्रणाम किया। कीर्तन की समाप्ति के पश्चात वह सत्संगियों और श्रद्धालुओं के साथ अपने निवास स्थान गुरु के महल में पधारे। नवजात बालक को देखकर श्री हरगोबिंद साहिब जी ने एक विचित्र काम किया और नवजात बालक के सामने अपना शीश झुका दिया और शिशु के सामने वंदना की। यह सब देखकर सभी खड़े भक्तजनों के आश्चर्य का ठिकाना न रहा। एक भक्त ने guruji से पूछा।
गुरुवर, आपने यह क्या किया? नवजात शिशु के सामने अपना सर झुका दिया, ऐसा क्यों किया आपने गुरुवर?
इस बात का जवाब देते हुए guruji ने सभी से कहा, यह बालक दीन दुखियों की रक्षा करेगा और सभी प्राणियों के संकट हरेगा। गुरु हरगोबिंद साहिब ने अपने पुत्र का नाम त्यागमल रखा। guruji ने अपने पुत्र का नाम त्यागमल इसलिए रखा क्योंकि उनका मानना था कि एक दिन यह बालक मानव कल्याण के लिए बहुत बड़ा त्याग देगा। इसी दिव्य बालक का नाम आगे चलकर गुरु तेग बहादुर रखा गया। श्री गुरु तेग बहादुर जी से बड़े 4 भाई और एक बहन थी। भाइयों का नाम बाबा गुरुदित्ता, बाबा सूरजमल जी, बाबा अनी राय और बाबा अटल राय था और बहन का नाम कुमारी वीरो था। श्री त्यागमल जी की प्रारंभिक शिक्षा अमृतसर के एक पाठशाला में शुरू हुई। उन दिनों गुरमुखी अक्षरों के ज्ञान के लिए वहां पर विशेष व्यवस्था हो चुकी थी और प्रशासनिक और ऑफिशियल कामों के लिए फारसी भाषा का प्रयोग होता था। इसी कारण फारसी सीखना भी बच्चों के लिए जरूरी था। बाल गुरु जी के माता नानकी बहुत ही धार्मिक विचारों की थी, अतः वह हमेशा बाल गुरु को महापुरुषों की वीर रास से भरी कहानियां सुनाया करती थी।
इन वीर रस की कहानियों ने बाल guruji के मन पर अमिट छाप छोड़ी। उनकी माताजी माता नानकी जी को सद्गुणों की साक्षात मूर्ति कहा जाए तो वह गलत ना होगा। गुरु तेग बहादुर जी में जो गुण पाए गए, जैसे कि उनका मधुर भाषी होना, धर्म पर अडिग होना तथा सुशील होना, यह सब गुण उन्हें माता नानकी जी से ही मिले थे। श्री हरगोबिंद साहिब ने अपने बाल्यकाल में अक्षर ज्ञान बाबा बुड्ढा जी से प्राप्त किया था। इसी कारण गुरु हरगोबिंद जी चाहते थे कि उनका पुत्र त्यागमल भी बाबा बुड्ढा जी से पढ़े और ज्ञान ले, परंतु बाबा बुड्ढा जी अब बहुत बुजुर्ग हो चुके थे। इसी वजह से उन्होंने त्यागमल जी को गांव रामदास में भेज दिया, जहां गुरु नानक देव जी की मुलाकात बाबा बुड्ढा जी से हुई थी। वहां से शिक्षा लेकर बाबा त्यागमल जी वापस अमृतसर आ गए और स्थानीय विद्यालय में अपनी शिक्षा आगे बढ़ाई। जैसे ही बाबा त्यागमल 10 वर्ष की आयु के हुए तो पारिवारिक वातावरण के अनुसार उन्होंने सैनिक शिक्षा भी लेनी शुरू कर दी। इस कार्य के लिए गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने भाई जेठा जी को चुना। बाबा त्यागमल जी का संगीत के प्रति लगाव स्वाभाविक था, अतः एक विशेष रबाबी सेवक उनको राग विद्या में प्रवीण करने के लिए लगाया गया। गुरबानी सुनने में उनकी विशेष रुचि थी और वह समय मिलते ही भाई गुरुदास जी के पास पहुंच जाते और उनसे काव्य रचना, कला इत्यादि पर ज्ञान प्राप्त करते थे। बाबा त्यागमल जी जब लगभग 6 वर्ष के थे तो उनकी बड़ी बहन कुमारी वीरो जी का शुभ विवाह रचा गया, परंतु तभी एक दुखंत घटना घटित हुई। मुगल प्रशासक कुलीज खान ने एक बाज पक्षी को लेकर सिखों के साथ झगड़ा कर लिया। इस झगड़े को चुनौती मानकर मुगल सेना ने अमृतसर पर आक्रमण कर दिया। उस युद्ध के कुछ दृश्य बालक बाबा त्यागमल जी ने भी देखे, जब योद्धा ढाल और तलवार सजाए जयकारा लगाते हुए शत्रु पर टूट पड़े थे और सभी और युद्ध की गूंज सुनाई दे रही थी। यह सब देखकर बाबा त्यागमल जी की आंखों में रण में जूझने की चमक आ गई थी। परंतु तभी गुरु हरगोबिंद जी का हुक्म आया कि गुरु परिवार को झब्बाल गांव में पहुंचाया जाए। अब बालक त्यागमल जी 9 वर्ष के हो गए थे और इस दौरान श्री गुरु हरगोबिंद जी को एक और युद्ध हरगोविंदपुर नामक स्थान पर लड़ना पड़ा। इस लड़ाई का सबसे बड़ा कौतुक यह हुआ कि जब guru hargobind singh ji की मीरी की तलवार लड़ते लड़ते टूट गई तो उन्होंने पीरी की तलवार से विरोधी सरदार अब्दुल्ला खान को मारना उचित नहीं समझा। इस कारण गुरु हरगोबिंद साहिब ने अपने हाथों से पटक पटक कर अब्दुल्ला को ऐसा मारा कि उनके प्राण पखेरु उड़ गए।
ऐसी वीरता के दृश्य बाबा त्यागमल जी ने स्वयं अपनी आंखों से देखे। जब बाबा त्यागमल जी 10 वर्ष के हुए तो उन्होंने नथाना और महराज नामक स्थान पर हुए युद्धों को देखा, उसका अनुभव लिया। जब बाबा त्यागमल जी 14 वर्ष के थे तो उन दिनों श्री गुरु हरगोबिंद साहिब करतारपुर निवास कर रहे थे। श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने पैंदा खान नामक पठान को एक सुडोल और बलशाली पुरुष जानकर शस्त्र विद्या दी और उसे सेना में एक उच्च पद दिया था। किंतु समय के अंतराल में पैंदा खान अपने दामाद उस्मान खान के बहकावे में आ गया और उसने गद्दारी कर मुगल सेना लेकर गुरुदेव पर आक्रमण कर दिया। मुगल सेना की एक दूसरी टुकड़ी की कमान काले खान नामक पठान ने संभाली और सिख सेना को घेर लिया। मुकाबला करने के लिए गुरु हरगोबिंद साहिब जी के ज्येष्ठ पुत्र बाबा गुरुदित्ता ने सिख सेना की कमान संभाली और दूसरी ओर भाई विधिचंद एवं अन्य सिख गुरुदेव के नेतृत्व में रण क्षेत्र में निकल पड़े। इस युद्ध में बाबा त्यागमल जी ने सक्रिय भाग लिया और अपनी तलवार का खूब जौहर दिखाया और जिसे देखकर उनके पिता गुरु हरगोबिंद साहिब जी कह उठे, यह बेटा तलवार का धनी है, अर्थात तेग यानी तलवार चलाने में महारत रखता है। अब यह बाबा त्यागमल नहीं, तेग बहादुर के नाम से जाना जाएगा। उस दिन के पश्चात बाबा त्यागमल का नाम तेग बहादुर हो गया। बाबा अटल राय जी का जन्म 1619 ईस्वी अमृतसर में गुरु हरगोबिंद और माता महादेवी की कोख से हुआ। बचपन से ही वह बहुत होशियार व धार्मिक बालक थे। बाबा उसे कहा जाता है जो उम्र में बड़ा और समझदार हो। उन्हें बाबा इसलिए कहा जाता था क्योंकि वह बाल अवस्था में ही बेहद ही बुद्धिमानी भरी बातें करते थे। हर शाम को वो अपने दोस्तों के साथ खेलते थे। गुरु हरगोबिंद के वह बेहद ही प्यारे थे। गुरु हरगोबिंद उन्हें अपनी गोद में बिठाकर कहते थे कि ईश्वर ने तुम्हें शक्तियां दी हैं, कभी उनका दिखावा नहीं करना। अगर अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करना भी पड़े तो बेहद ही सावधानी और समझदारी से करना। बाबा अटल राय guruji से कहते थे,
मेरी सभी शक्तियाँ आपकी ही दी हुई हैं और आपकी शक्तियाँ कभी कम नहीं हो सकती और इसी कारण मेरी भी शक्तियाँ कभी खत्म नहीं हो सकती।
बाबा अटल राय का एक दोस्त था जिसका नाम मोहन था। दोनों ही बॉल और बैट रूपी चीज से खेल रहे थे। बाबा अटल राय बॉल फेंकते थे और मोहन उसे बैट से मारते थे। जब बाबा अटल राय की बैट से खेलने की बारी आई तो रात हो गई थी। दोनों मित्र में यह तय हुआ
मोहन, कल सुबह यहीं से खेल शुरू करेंगे। तुम बॉल फेंकोगे और मैं उसे मारूंगा, ठीक है? ठीक है अटल।
किस्मत का कुछ ऐसा खेल हुआ कि उस रात मोहन को एक जहरीले सांप ने काट लिया। मोहन की सांप के डसने से मृत्यु हो गई। अगली सुबह बाबा अटल राय तो मैदान में पहुंच गए, परंतु मोहन वहां पर नहीं पहुंचा। बाबा अटल राय मोहन को मैदान में ना देखकर उसके घर पहुंच गए। मोहन के घर मातम छाया हुआ था। किसी ने बाबा अटल राय को बताया।
अटल, मोहन अब नहीं रहा, सांप के काटने से उसकी मृत्यु हो गई है।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मोहन नहीं मर सकता।
बाबा अटल राय मोहन के शव के पास गए और उसे अपनी बैट रूपी लकड़ी से छुआ और कहा।
मोहन, खड़े हो जाओ और कहो सतनाम वाहेगुरु। तुम्हें इतनी देर तक नहीं सोना चाहिए था, हम दोनों को खेलना है, खड़े हो जाओ।
मोहन खड़ा हो गया और उसके पूरे परिवार की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। 4-4.5 घंटे तक मोहन मृत रहा और उसके बाद वो दोनों खेलने चले गए। मोहन के मरने के पश्चात दोबारा उसके जिंदा हो जाने की खबर आग की तरह फैल गई। गुरु हरगोबिंद साहिब के पास भी यह खबर पहुंची। वह इस बात को सुनकर जरा भी प्रसन्न नहीं हुए। जब बाबा अटल राय उनके पास आए तो वह उनसे बोले, मैंने तुम्हें समझाया था ना कि ईश्वर की रजा में रजा रखनी चाहिए। हमें कुछ भी ऐसा नहीं करना चाहिए जो उसकी रजा के खिलाफ हो। तुम्हारे दादा गुरु अर्जन देव जी ने हंसते हंसते लाखों यातनाएं सह कर भी ईश्वर की रजा को मंजूर किया और तुमने ईश्वर की रजा के खिलाफ काम किया। जो हुआ वह सही नहीं हुआ। मृत्यु आई है तो किसी ना किसी को तो जाना होगा।
ओ सच्चे पातशाह, आपकी उम्र लंबी हो। मुझे ऐसा लगता है मेरा समय उस सच्चे घर को जाने का आ गया है।
यह कहकर बाबा अटल राय ने सरोवर में स्नान किया और गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब के 4 चक्कर लगाए। इसके पश्चात वे कौलसर सरोवर पहुंच गए। हरमिंदर साहिब की ओर देखते हुए उन्होंने अपनी देह 23 जुलाई 1628 ईस्वी को त्याग दी। जब बाबा अटल राय ने देह त्यागी तब उनकी उम्र मात्र 9 साल की थी। गुरु हरगोबिंद जी ने सभी से कहा, जो आया है उसे जाना होगा, इसलिए कोई अटल की मृत्यु पर आंसू ना बहाए। जिस स्थान पर अटल ने देह त्यागी है उस स्थान पर उनकी उम्र जितने माले बनाए जाएं, ताकि उसे दूर से भी लोग देख पाएं। जिस स्थान पर बाबा अटल राय का अंतिम संस्कार हुआ, आज वहाँ 9 मालों का एक शानदार गुरुद्वारा है जो अमृतसर का सबसे ऊंचा गुरुद्वारा है।
इस कथा को बताते हुए जसकौर पूछती हैं कि एक तरफ तो गुरु हरगोबिंद साहिब जी बोलते हैं कि हमें ईश्वर की रजा में रजा रखनी चाहिए और दूसरी तरफ गुरु नानक देव जी मरे हुए हाथी को जिंदा कर देते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? हमने जितना भी थोड़ा बहुत जानने का प्रयास किया है उससे एक बात हमें पता चलती है कि सिखों के दो गुरुओं ने अपने जीवन की बलिदानी दी है। पांचवें गुरु गुरु अर्जन देव जी ने और नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी ने। और उसके बाद ही सिख गुरुओं के पहनने रहने के तरीके में एक बहुत बड़ा फर्क आया। पहले पांच गुरु संतों की तरह रहते थे और गुरु हरगोबिंद जी ने जब गुरु गद्दी ली तो पुरानी परंपराओं को त्याग कर ली, मीरी पीरी को अपनाया, अपनी वेशभूषा को बदला। गुरु गोबिंद सिंह जी ने नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर साहिब की शहादत के पश्चात गुरु गद्दी संभाली और खालसा पंथ की स्थापना की और सिखों को एक नया रूप दिया। सभी गुरुओं का इस धरती पर आगमन किसी न किसी कारणवश ही हुआ है। गुरु नानक देव जी ने जितने चमत्कार किए उसके पश्चात और किसी भी गुरु ने उतने चमत्कार नहीं किए। अब सवाल उठता है कि गुरु नानक देव जी ने इतने चमत्कार क्यों किए? गुरु नानक देव जी सिखों के पहले गुरु थे। उस समय हिंदुओं के पंडित और मुसलमानों के मौलवियों का बोलबाला था। उन सभी में शक्तियां भी थी, जिसे आप अलौकिक शक्तियां, कौतक या चमत्कारिक शक्तियां भी कह सकते हैं। परंतु वह अपनी शक्तियों का प्रयोग लोगों के भले के लिए नहीं करते थे। वह अपनी शक्तियों का प्रयोग इसलिए करते थे ताकि समाज में उनका नाम बड़ा हो और लोग उन्हें पूजें, उन्हें भगवान समझें। गुरु नानक देव जी का ऐसे ही लोगों से सामना हुआ जो अपने घमंड और शक्तियों के बल पर लोगों को ईश्वर के नाम से दूर कर रहे थे। गुरु नानक देव जी ने हमेशा ऐसे लोगों को यही कहा कि अलौकिक शक्तियां तुम्हें ईश्वर से दूर करती हैं, परंतु वो लोग अपने अहंकार में guruji को अपनी शक्तियां दिखाकर नीचा दिखाने की कोशिश करते थे। ऐसे भटके हुए लोगों के लिए guruji ने उन लोगों को उन्हीं की जुबान में समझाया और उनके भटके हुए कदमों को रास्ता दिखाया। चाहे वो जादूगरनी नूरशाह हो या कौदा राक्षस या कोई अन्य पंडित व मौलवी, गुरु नानक देव जी ने कभी भी अपनी शक्तियों का बेवजह इस्तेमाल नहीं किया। साखियों में आप देख सकते हैं कि वह और भाई मर्दाना दिनों दिन भूखे रहे, परंतु उन्होंने कभी भी अपनी शक्तियों से भोजन का प्रबंध नहीं किया। क्या मक्का जाकर और श्री जगन्नाथपुरी जाकर कोई इंसान मुस्लिम और हिंदुओं की परंपराओं को गलत कह सकता है? guruji ने जो भी चमत्कार किए वो उस समय की जरूरत थी। वह चमत्कार उन्होंने लोगों को यह दिखाने के लिए नहीं किए कि उनमें कितनी शक्तियां हैं। उन्होंने वे चमत्कार लोगों को यह समझाने के लिए किए कि ईश्वर हर जगह है और वह एक ही है, और यही समझाने के लिए तो गुरु साहिब ने जन्म लिया था।
मरे हुए हाथी को जिंदा करने से पहले भी guruji ने यही कहा था कि जीवन लेना और देना तो उस परमेश्वर के हाथों में है, हम तो सिर्फ दुआ कर सकते हैं, देना या ना देना उस ईश्वर के हाथ में है। हाथी को जिंदा कर कर और उसे दोबारा मारकर गुरु साहिब ने राजा को यह उपदेश दिया था कि जीवन और मृत्यु के चक्र में हमारा कोई योगदान नहीं है, इसलिए जो परिवार उस हाथी को पालता था और जिसके यहाँ राजा का प्यारा हाथी मारा गया, उसका इसमें कोई दोष नहीं है और वह किसी भी सजा का भागीदार नहीं है। चमत्कार को आप एक झूठ कह सकते हैं, पर याद रखें, अगर झूठ अपने फायदे के लिए बोला जाए तो वह पाप है, पर किसी की जान बचाने के लिए बोला जाए तो वह झूठ भी सत्य के समान है। बाबा अटल राय ने चमत्कार अपने दोस्त को जिंदा करने के लिए किया था, अपने स्वार्थ के लिए किया था। इस भूल को उन्होंने अपने प्राण त्याग कर सुधारा, परंतु गुरु नानक देव जी और अन्य गुरुओं ने कभी अपने स्वार्थ के लिए अपनी शक्तियों को नहीं दिखाया। गुरु अर्जन देव जी और गुरु तेग बहादुर साहिब ने अपने प्राण त्याग दिए, पर ईश्वर की रजा को अपने जीवन की रक्षा अपने स्वार्थ के लिए नहीं बदला। गुरुओं ने जब भी अपनी शक्तियों को दिखाया, वह बिना किसी निजी स्वार्थ के भटकों को रास्ता दिखाने, लोगों का जीवन सुधारने और माधो दास को बंदा सिंह बहादुर बनाने के लिए दिखाया। गुरु हरगोबिंद सिंह जी एक दिन शिकार करने के लिए जंगल गए। कुछ कोस चलने के बाद guruji अपने घोड़े से उतरकर एक वृक्ष के पास रुक गए। वृक्ष के आसपास झाड़ियां लगी हुई थी। कुछ देर पश्चात झाड़ियों में से एक बहुत बड़ा अजगर बाहर निकला। जब guruji के सिखों की नज़र उस सांप पर पड़ी तो वह सांप को मारने के लिए दौड़े, परंतु guruji ने उन सिखों को ऐसा करने से मना कर दिया। guruji बोले, इस सांप को रोको नहीं, यह तो बेचारा दुखी होकर शरण में आ रहा है, आने दो इसे। जब सिख अजगर से दूर हट गए तो अजगर guruji के चरणों के पास गया। guruji ने अपने सीधे पैर की जूती उतार दी और सांप का सर अपने पैर से सहलाने लगे। जैसे ही guruji के पैर का अंगूठा सांप पर लगा, उस सांप के दो हिस्से हो गए। उसमें से खून के साथ साथ कीड़े भी निकलने लगे।
यह सब देखकर वहां खड़े सिख हैरान रह गए। एक सिख ने हैरान होकर guruji से पूछा।
guruji, मरे हुए सांप में तो कीड़े हो सकते हैं, परंतु जीते जी कीड़े कैसे हो सकते हैं? कृपया कर कर हमें बताएं।
guruji बोले, यह सांप पिछले जन्म में एक पाखंडी साधु था जो लोगों को पाखंड दिखाकर अपने साथ कर लेता था और उनसे अपनी सेवा करवाता था। लोग इसको खूब पैसा चढ़ाते थे और उन पैसों से यह अपने मन का खाता था और पूरी ऐशो आराम करता था। एक दिन श्री गुरु नानक देव जी यात्रा करते हुए इसके गांव में पहुंच गए, जिसका नाम लब्धवाली था। गांव में पहुंचते ही भाई मर्दाना guruji से बोले।
guruji, मुझे बहुत प्यास लगी है।
guruji ने भाई मर्दाना से बोला, मर्दाने, थोड़ी आगे चलने के बाद एक रेत का टीला आएगा, वहां पर एक साधु रहता है। जाओ उस साधु के पास जाओ और पानी पीकर आ जाओ। guruji से आज्ञा लेकर भाई मर्दाना उस साधु के पास पहुंचे। भाई मर्दाना उस साधु से बोले,
हे साधु महाराज, मुझे पानी दे दीजिए।
पर वो साधु उस समय आराम कर रहा था। वह बोला,
अगर तुम्हें पानी पीना है तो थोड़ी देर इंतजार करो, जब मेरे चेले यहाँ आएंगे तो तुम्हें पानी पिला देंगे। उनके आने तक तुम्हें इंतजार करना पड़ेगा।
साधु अपने बिछौने से बिल्कुल भी नहीं हिला, क्योंकि उसे काम करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। उसे तो केवल लोगों के पैसे से ऐश करनी अच्छी लगती थी। भाई मर्दाना वहीं रुक गए। भाई मर्दाना ने पानी पीने के लिए काफी समय तक इंतजार किया, पर उस साधु का कोई भी चेला नहीं आया। भाई मर्दाना थक हार के वापस guruji के पास आ पहुंचे। उन्होंने सारी घटना guruji को बताई। guruji भाई मर्दाना की पूरी बात सुनकर खुद साधु के डेरे में जा पहुंचे। guruji जब साधु के डेरे में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि साधु अब भी आराम से लेटा हुआ था। साधु को इस तरह आराम करते देख guruji बोले, कैसे सांप की तरह आराम कर रहे हो? अगर तुम उठकर पानी पिला देते तो तुम्हारा क्या चला जाता। जब guruji के यह बोल साधु के कानों में पड़े तो उसने एकदम उठकर guruji के चेहरे की ओर देखा।
guruji के चेहरे को देखते ही वो उनके चरणों में गिर गया, क्योंकि guruji के चेहरे को देखकर वो समझ गया था कि guruji कोई आम इंसान नहीं है और इनके मुंह से निकला हुआ वचन खाली नहीं जाएगा। साधु ने guruji से पूछा,
मुझे पता है आपके मुंह से निकला हुआ वचन अब सच हो जाएगा। कृपया कर कर मुझे बताएं कि मेरा उद्धार कब होगा।
guruji बोले, हम अपने छठे रूप में तुम्हारा उद्धार करेंगे। यह कहने के पश्चात guruji और भाई मर्दाना आगे चले गए। कुछ सालों बाद उस साधु की मौत हो गई। मरने के पश्चात उसका अगला जन्म सांप के रूप में हुआ। गांव में जो भी उसके चेले थे और जिनके पैसे से वो साधु ऐशो आराम की जिंदगी जी रहा था, वैसे ही उसके चेले अब कीड़ों के रूप में उसे अंदर ही अंदर खा रहे थे। अब उस साधु और उसके भक्तों का उद्धार हो गया, उनको सबको मुक्ति मिल गई है। इसी प्रकार अगर कोई साधु संत लोगों को ठग कर उनसे पैसा लूट कर ऐशो आराम से अपनी जिंदगी जीता है, कोई भजन सिमरन नहीं करता और ना ही अपने चेलों को भजन सिमरन सिखाता है, उन सब का ऐसा ही हाल होता है। छठे पातशाह श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी बाबा श्रीचंद जी के दर्शनों को बारठ साहिब गए। उनके साथ चार साहिबजादे भी थे, क्योंकि साहिबजादे बाबा अटल राय जी ज्योति ज्योत समा चुके थे, इसलिए बाबा गुरुदित्ता जी, बाबा सूरजमल जी, बाबा अनी राय जी और गुरु तेग बहादुर जी साथ थे। guruji बाबा जी को नमस्कार करके बैठ गए और 500 रुपये नगद और एक घोड़ा बाबा जी को भेंट किया। बाबा जी ने चारों साहिबजादों को देखकर बड़े विस्मात में आकर कई आशीषें और वर दिए। guruji ने उनमें सबसे बड़े साहिबजादे बाबा गुरुदित्ता जी को बाबा जी को भेंट किया। बाबा जी ने बाबा गुरुदित्ता जी को अपना शिष्य बना लिया और मुख से वर दिया, बाबा गुरुदित्ता दीन दुनी का टिक्का। बाबा गुरुदित्ता को भेंट कर कर श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी अपने साहिबजादों सहित वापस अमृतसर आ गए। बाल ब्रह्मचारी शक्तियों के भंडार शिव स्वरूप बाबा श्रीचंद जी महाराज गांव सिंधवा जिला गुरदासपुर में धूना लगाकर तप कर रहे थे। धूने के इर्द गिर्द इलाके की संगतें इस प्रकार जुड़ी बैठी थी कि जैसे चांद के चारों ओर सितारों का परिवार होता है।
बाबा श्रीचंद जी ने समाधि लगाई हुई थी। अचानक ही उनकी समाधि खुली तो संगतों ने बताया।
बाबा जी, बाबा जी, छठे पातशाह गुरु हरगोबिंद साहिब स्वयं पधारे हैं।
कुछ समय के पश्चात guruji ने सिख सेवकों सहित बाबा जी के पास आकर उन्हें नमस्कार किया। एक सिख सेवक ने किल्ला गाड़कर महाराज का घोड़ा बांध दिया। बाबा जी ने बड़े आदर के साथ उन सबको अपने पास बैठाया और उनका हालचाल पूछा। गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने बताया कि हम होशियारपुर से आए हैं और आपके बारे में पता चला है कि आप सिंधवा विराजमान हैं, इसलिए आपके प्रेम ने इस ओर खींच लिया और आपके दर्शन करने आ गए। बाबा जी बहुत खुश हुए और अनेकों आशीर्वाद दिए। जाते समय एक सिख सेवक महाराज का घोड़ा खोलकर किला निकालने लगा तो बाबा जी ने कथन किया, भाई गाड़ा हुआ किला निकालते नहीं हैं, यहाँ तो वृक्ष उगेगा और आगे चलकर यह वृक्ष हमारे मिलाप की याद बन जाएगा। गुरु हरगोबिंद साहिब जी फिर वहाँ से अमृतसर आ गए। guruji का घोड़ा बांधने के लिए जहाँ किला गाड़ा गया था वहाँ बेरी का वृक्ष बन गया, जो आज तक वहाँ पर विद्यमान है। उनकी याद में गुरुद्वारा भी बनाया गया है और यहाँ बाबा जी का धूना तपता है। यहाँ लकड़ी की जड़ भी बेरी की है। बाबा जी भी कुछ समय पश्चात डेरे बाबा नानक चले गए। वह बेरी की जड़ भी एक बेरी का वृक्ष बन गई जो आज तक विद्यमान है। वहाँ भी उनका एक छोटा सा स्थान बना हुआ है। आज भी वहाँ के निवासी बेरी की विभूति अपने मस्तक पर सत्कार से लगाते हैं। उत्तर भारत की सबसे प्रसिद्ध दरगाह बाबा बुड्ढन शाह जी की दरगाह श्री कीरतपुर साहिब जी की पवित्र नगरी में एक ऊंचे पहाड़ पर स्थित है। बाबा बुड्ढन शाह जी बगदाद शहर से थे। बाबा जी रब की इबादत करते हुए कुल्लू मनाली के रास्ते से होते हुए श्री कीरतपुर साहिब के जंगल में एक ऊंची पहाड़ी के ऊपर उन्होंने अपना डेरा लगाया। इतिहासकारों के अनुसार जब बाबा जी श्री गुरु नानक देव जी से मिले थे, उनकी उम्र लगभग 671 साल हो चुकी थी। बाबा जी के पास एक शेर, एक कुत्ता और 3 बकरियां थी। कहते हैं बाबा बुड्ढन जी की बकरियों को शेर और कुत्ता चराने ले जाते थे और उनकी रखवाली भी वही करते थे। अपनी चौथी उदासी में श्री गुरु नानक देव जी कुल्लू मनाली की यात्रा करते हुए बाबा बुड्ढन जी के डेरे में पधारे। भाई मर्दाना जी और भाई बाला जी भी गुरु जी के संग थे। बाबा बुड्ढन जी ने गुरु जी का आदर सत्कार किया।
और उन्हें एक कटोरे में बकरी का दूध पीने के लिए दिया। guruji दूध से भरा कटोरा देखकर बोले, बाबा जी, यह दूध हम अभी नहीं पिएंगे, हम इसे अपने छठे अवतार में आकर पिएंगे।
मेरी अभी ही इतनी ही उम्र हो चुकी है, आपके छठे अवतार तक ना तो यह प्राण बचेंगे और ना ही यह दूध।
यह सुनकर guruji बोले, बाबा जी, छठे अवतार तक आप और यह दूध ऐसा ही रहेगा। guruji यह वचन कर कर भाई मर्दाना और भाई बाला के संग अपनी अगली यात्रा को चल दिए। बाबा बुढ़न जी ने श्री गुरु नानक देव जी की अमानत दूध को अपने धूने के पास रखकर कहा,
यह अमानत श्री गुरु नानक देव जी की है, इसे संभाल कर रखना।
समय बीता, छठे पातशाह का समय आ गया। श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने अपने बड़े पुत्र बाबा गुरुदित्ता जी को आदेश दिया, तुम हिमालय पहाड़ के तराई क्षेत्र में एक नगर बसाओ और अपने अगले जन्म के लिए वहां एक निवास स्थान बनाओ। बाबा गुरुदित्ता जी ने अपने पिताजी से एक विनती की।
कृपया कर कर आप मुझे उस विशेष स्थान पर ले जाएं।
श्री गुरु हरगोबिंद सिंह जी और उनके पुत्र बाबा गुरुदित्ता हिमालय के तराई क्षेत्र का विचरण करने निकले। इसी बीच गुरु हरगोबिंद सिंह जी ने बाबा गुरुदित्ता जी को कहा, जब हम अपने पहले जन्म में श्री गुरु नानक देव जी के रूप में यहाँ प्रचार करने आए थे तो यहाँ एक बाबा बुढ़न जी के नाम से एक पीर रहते थे जिनको इबादत करने की बहुत इच्छा थी, इसलिए वो लंबी उम्र की इच्छा रखते थे। मैंने उन्हें कहा था कि उनका भेंट किया हुआ दूध का कटोरा मैं अपने छठे रूप में स्वीकार करूंगा। जब आपके जीवन की अंतिम घड़ी नजदीक होगी, अब वो घड़ी आ गई है जब हमें बाबा बुढ़न जी से मिलकर दूध का कटोरा स्वीकार करना है। guruji ने बाबा बुढ़न शाह जी को एक पहाड़ के गांव में ढूंढ निकाला। बाबा बुढ़न शाह जी ने guruji का हार्दिक स्वागत किया और कहा,
यह तो ठीक है कि आप गुरु नानक देव जी के उत्तराधिकारी हो, आपके चेहरे पर वैसा ही नूर है, परंतु कृपया करके आप अपना शाही जामा छोड़कर उसी रूप में दर्शन दें।
guruji ने बाबा गुरुदित्ता जी को आदेश दिया कि वह घर जाकर श्री गुरु नानक देव जी का ध्यान करके और स्नान करके वापस आए। बाबा गुरुदित्ता जी ने ऐसा ही किया। जब वो स्नान कर कर वापस आए तो बाबा बुढ़न जी को वह श्री गुरु नानक देव जी का रूप दिखाई दिए।
बाबा बुढ़न जी उनके चरणों में गिर गए।
कृपया कर कर मेरे जीवन मरण के चक्र को खत्म कर दीजिए।
श्री गुरु नानक देव जी के रूप में बाबा गुरुदित्ता जी ने कहा, आपकी इच्छा पूरी हुई। श्री गुरु नानक देव जी के रूप में बाबा गुरुदित्ता जी ने अपनी रखी अमानत दूध का कटोरा बाबा बुढ़न शाह जी से मांगा। बाबा जी ने दूध का कटोरा 121 साल बाद धोने से निकाला। वो दूध अब भी वैसा ही था जैसा कि 121 साल पहले था। वह दूध बाबा गुरुदित्ता जी ने श्री गुरु नानक देव जी के रूप में ग्रहण किया। यह करामाती दूध पीने के बाद बाबा गुरुदित्ता जी ने गांव में एक बूढ़ी ब्राह्मण औरत की मरी हुई गाय को पानी की छींटे मारकर जिंदा कर दिया। जब यह बात श्री गुरु हरगोबिंद सिंह जी को पता चली तो वह बाबा गुरुदित्ता जी से बहुत नाराज हुए और बोले, एक मियान में दो तलवारें नहीं रह सकती। आज तुमने एक मरी हुई गाय को जिंदा कर दिया, कल जब लोगों को इस बात का पता चलेगा तो यहाँ मरे हुए लोगों की भीड़ लग जाएगी। आप किस किस को जिंदा करोगे? अब इस जिंदा गाय के बदले में या तो तुम्हें अपना शरीर त्यागना पड़ेगा या मुझे त्यागना पड़ेगा, क्योंकि आपने गाय को जिंदा करके कुदरत के बनाए हुए नियम से छेड़छाड़ की है।
पिताजी, गलती मुझसे हुई है और इसकी सजा मुझे ही मिलनी चाहिए।
पिताजी से आज्ञा लेकर बाबा गुरुदित्ता जी बाबा बुढ़न शाह जी के पास पहुंचे और बोले,
बाबा जी, मुझे आपका स्थान चाहिए, मुझे अपना शरीर त्यागना है। आप अपना डेरा अगली पहाड़ी पर बना लीजिए। यह स्थान भी आपका है और यह शरीर भी आपका, परंतु जब साधु संत यहाँ आएंगे और यहाँ माथा टेक चले जाएंगे तो मेरे पास अगली पहाड़ी पर कौन आएगा? बाबा जी, मेरा घर आपका घर और आपका घर मेरा घर, यानी मेरे घर और आपके घर में कोई फर्क नहीं है, कोई अंतर नहीं है। जो भी संगत यहाँ आएगी उनकी यात्रा आपके दरबार में ही माथा टेक कर सफल होगी।
यह सुनकर बाबा बुढ़न जी अपना शेर, कुत्ता और बकरियां लेकर दूसरी पहाड़ी पर चले गए।
बाबा बुढ़न जी के स्थान पर बाबा गुरुदित्ता जी ने लगभग 1638 ईस्वी में अपना शरीर त्याग दिया। इसी स्थान पर आज गुरुद्वारा बाबा गुरुदित्ता जी स्थित है। दूसरी तरफ बाबा बुढ़न शाह जी ने अपना अंतिम समय 802 साल और 13 दिन की लंबी उम्र पाकर अपना शरीर त्याग दिया। कहते हैं कि उनका शेर, कुत्ता और बकरियों ने भी उसी समय अपने प्राण त्याग दिए। जब यह बात guruji को पता चली तो उन्होंने बाबा गुरुदित्ता जी का अंतिम संस्कार किया और बाबा बुढ़न शाह जी को अपने हाथों से मुस्लिम रीति रिवाज के अनुसार अंतिम संस्कार किया। यह दोनों स्थान आज धार्मिक स्थल हैं। जहां बाबा गुरुदित्ता जी ने अपना शरीर त्यागा था, आज वहां गुरुद्वारा है और जहां बाबा बुढ़न शाह जी ने अपना शरीर त्यागा था, उसी जगह पर आज दरगाह है। यह माना जाता है कि जब तक संगत बाबा बुढ़न जी की दरगाह पर माथा टेक नहीं लेती, तब तक उनकी यात्रा सफल नहीं होती।